नमस्कार दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में हम Uttarakhand की प्रमुख जातियाँ यानी जनजातियों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं थारू जनजाति से। तो थारू जनजाति जो है वो आपके उधम सिंह नगर में निवास करती है। और मदिरा और जाड़, मदिरा फेमस है इनकी, जो ज, मदिरा है इनकी एक जाड़ जो कि चावल से निर्मित होती है। और खाबर जो एक शब्द होता है वो वनों के आ, में आखट आखेट से संबंधित होता है और मातृ सत्तात्मक इसमें समाज पाया जाता है। थारू जनजाति के जो लोग होते हैं वो आप अपने आप को किरात वंशी और महाराणा प्रताप के वंशज वंशज मानते हैं। और मैंने अभी बताया आपको मदिरा में ये जाड़ का सेवन करते हैं जो कि चावल से निर्मित होती है। इनके प्रमुख देवता हैं खड़गाभूत, पछावन, नगरियाई, शीत शीतला, ढोर चांदी, जगमिथिया, बागेश्वरी, काली, भूमिया, कोरोदेव। तो जो खड़गाभूत और पछावन है ये इनके इष्ट देव हैं। जो शीतला है ये छोटी माता है जो चेचक होते जो रोग होता है उसके लिए इनकी पूजा की जाती है। और बागेश्वरी को शिकार के लिए पूजा जाता है। और ढोर चांदी जो होता है पशुओं की रक्षा के लिए पूजा होती है इनकी। और भूम भूमिया जिन्हें बाबा बड़ा बाबा का चबूतरा भी कहा जाता है, ये ये प्रत्येक परिवार के घर के आगे होता है। और मुर्गा एवं मुर्गे एवं सुअर का यहाँ पे क्या है चढ़ाया जाता है। भरड़ा था, थारू में भरड़ा तांत्रिक या ओझा को कहा जाता है। तालाब को उरारी कहा जाता है, तालाब को उरारी कहा जाता है। और जो थारू लोग हैं उनका जो वस्त्र है वो लंगोटी पहनते हैं। और थारू जो है हाँ, हरिया पूजा करते हैं जब धान की कटाई होती है उसके बाद हरिया की पूजा, धान की बुआई के बाद हरिया पूजा करते हैं। और दशहरा पूजा नवरात्रि में करते हैं, दशहरा पूजा। बजहर जो है इनका त्यौहार है और दीपावली को ये शोक पर्व के रूप में मनाते हैं। खिचड़ी खिचड़ी नृत्य होली में करते हैं। दो तरह की होली होती है, उजली होली और बैठ की होली होती है। मध्य पंचगण यहाँ पे एक न्याय व्यवस्था है जहाँ पे वाद विवाद के द्वारा कोई भी मामला सुलझाया जाता है। बा बग्गा बग्गी खेल भी थारू से संबंधित है। और बिरादरी पंचायत के जो मुखिया होते हैं इनमें उन्हें चौधरी या महतो कहते हैं, जिनके नीचे बड़धेर बड़धेर होते हैं, भले मानस होते हैं, चौकीदार होते हैं। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं आ, किसके लिए, थारू के लिए।
और इसमें दिखनोरी प्रथा भी इनमें प्रचलित है। दिखनोरी संयुक्त एवं एकाकी विवाह प्रथा भी इसमें ही इनकी ही थारुओं के से ही संबंधित है। झुमड़ा नृत्य गीत है इनका और लहचारी इनका नृत्य है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब जो नेक्स्ट जनजाति आ गई वो है जौनसारी जनजाति। जौनसारी जनजाति अपना आपको पांडव के वंशज मानते हैं, मंगोल व डोम होते हैं और तीन वर्गों में पाए जाते हैं, खसास, कारीगर और हरिजन। जो खसास वर्ग में आते हैं वो ब्राह्मण व राजपूत आते हैं, हरिजन वर्ग में कोल्टा लोग आते हैं। बहुपति विवाह यहाँ पे पाई जाती है और पितृसत्तात्मक विवाह पितृसत्तात्मक समाज पाया जाता है। जो हमने ऊपर थारू में डिस्कस करना भूल गए, वहाँ पे मित्र मातृसत्तात्मक परिवार व्यवस्था पाई जाती है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे बायथा जो शब्द है वो झाड़ फूक से संबंधित है। गणात प्रथा शत्रु परिवार को हानि पहुँचाने के लिए की जाती है और उल्टा विधि जिस पे तांत्रिक विद्या का प्रयोग हुआ है तो तांत्रिक विद्या दूर करने के लिए उल्टा विधि का प्रयोग होता है। ऊर्जा विधि किसी व्यक्ति को अगर बीमारी है तो बीमारी दूर करने के लिए ऊर्जा विधि का प्रयोग होता है। और यहाँ पे जो ध्यानती होती है, रियांती होती है, ध्यानती जो अनमेरिड वुमेन होती है, जो लड़की होती है उसे ध्यानती कहते हैं और रियांती मैरिड वुमेन को क्या कहते हैं, रियांती कहते हैं। यहाँ पे विवाह के बहुपति विवाह भी देखने को मिलता है और विवाह के यहाँ पे तीन प्रमुख व्यवस्था दिखती है, बाजदिया, बेबाकी और बोईदोद की। बाजदिया में जो विवाह पद्धति होती है वो शान शौकत वाला विवाह होता है। बेबाकी जो विवाह होता है वो साधारण विवाह होता है, ठीक है। इनका प्रमुख देवता महासु है और हनोल इनका तीर्थ स्थल है, लाखा मंडल भी है। और जागड़ा जो महोत्सव होता है, जागड़ा त्यौहार महासु देवता के मंदिर में मनाया जाता है और भादों के महीने मनाया जाता है। बिसु त्यौहार जो होता है वो बैसाखी के समय मनाया जाता है और चौलीथात में बिसु मेला लगता है और उसमें जंगबाजी नृत्य किया जाता है। भैला नृत्य दीपावली में करते हैं। नुणाई नुणाई यहाँ पे भेड़ पालकों का त्यौहार है। भिरोली संतान कल्याण के लिए मनाया, भिरोली संतान कल्याण के लिए से संबंधित है और मरोज में पकवान मनाया जाता है जिसका नाम है गीमा। और यहाँ पे जो इनके वस्त्र हैं घाघरा, डिगुबा और झगोली। डिगुबा वो होती है उनसे बनी हुई जो टोपी होती है वो डिगुबा कहलाती है, ठीक है। इसके बाद पंचायत पाए सॉरी पायंता विजयदशमी को ये पायंता कहते हैं यहाँ पे, पंचाई को दशहरा पांचू भी कहते हैं, अठोई जन्माष्टमी को कहते हैं। और अंडे आंडे कांडे का डांस किया जाता है, पोणाई नृत्य होता है, झेला नृत्य होता है, जंगबाजी नृत्य होता है, मरोज नृत्य होता है, ठीक है, पत्तेबाजी नृत्य भी होता है यहाँ पे जौनसारी जनजाति में। हारुल नृत्य जो होता है उसमें रामतुला वाद्य यंत्र बजाया जाता है। मांगल, केदार छाया व बिरासु इनके लोकगीत होते हैं। और लोक नृत्य इनका है वारदा नाटी।
और इसके बाद जो पंचायत व्यवस्था होती है, खुमरी कहते हैं इनके पंचायत को क्या कहते हैं, खुमरी। और खुमरी का जो हेड होता है वो ग्राम सयाना होता है। खुमरी के जो ऊपर होता है वो होता है खत खुमरी। लाडू एवं साकुली जो होता है यहाँ पे चावल के पापड़ होते हैं। लाडू एवं साकुली चावल के बने हुए पापड़ होते हैं, ये भी ध्यान में रखना है। इसके बाद है जौनसार राजनीतिक जागरूकता के जनक हैं गुलाब सिंह। और कवि जो है यहाँ पे पंडित शिवराम, इन्होंने वीर केसरी चंद्र नामक पुस्तक लिखी है। जो वीर केसरी चंद्र है इनका जन्म ती, तीन मई उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था क्या क्यावा गांव में, और तीन मई को ही बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके अलावा देवकी चौहान व कृपा राम जोशी जो है समाज सेवी है और मनोज सागर क्या हैं, गायक हैं। Father of father of Jaunsar Bawar Bhav Singh Chauhan को कहा जाता है। जौनसार के आधुनिक कवि रतन सिंह जौनसारी को कहा जाता है। जौनसार के संगीत जनक नंदलाल भारती हैं और जौनसार राजनीतिक जागरूकता के जनक कौन है, गुलाब सिंह हैं। ठीक है, तो ये सब जानकारी किसके बारे में थी, जौनसारी जनजाति के बारे में। अब हम अगली जनजाति देखते हैं, भोटिया जनजाति। भोटिया जनजाति तीन वर्गों में विभाजित है, ठीक है, और इनमें रड़बड़ प्रथा पाई जाती है। 1962 में तिब्बत से व्यापार करते थे ये। किरात वंशी अर्ध घुमंतु जाति है, अपने आप को खस राजपूत बताते हैं ये, ठीक है। और साल साली पुली आभूषण को कहते हैं, जिसमें बलडंग, बीराबली, पतेली बाली, मनसाली। मनसाली लाल मनकों की माला होती है। बीरावली और पतेली बाली ये सिर पर पहनने वाला आभूषण है। बलडंग ये चा, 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 ये सिक्कों की माला होती है जो कि गले में पहनी जाती है। जाड़ भोटिया की जो भाषा होती है वो रोम्बा होती है और लोहसर व सुरगेन उत्सव ये मनाते हैं। इनकी उपजातियां हैं जैसे कि व्यासी, जेठरा, छापड़ा या बखरिया भी कहते हैं, गरबियाल, गुंजियाल, मारतोलिया, टोलिया, पांगती। इसके बाद इन इसके अलावा जो भात या छाकू है वो चावल से निर्मित भोजन होता है। पुली, फूली हुई रोटी को क्या कहते हैं, पुली कहते हैं। रंगा जो वस्त्र है वो कोट को कहते हैं रंगा। और खगचसी या गैजू ऊनी पजामे को कहते हैं, खगचसी या गैजू ऊनी पजामा। खिजरी उत्सव मनाते हैं हर बारह वर्ष में। गवन संस्कार होता है मृतक के मृतक की शांति के लिए, और भूमो संस्कार होता है तीन माह के बाद होता है बच्चे का, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे चमोली में पाए जाते हैं मार्छा व तोलछा।
पिथौरागढ़ में शोका, जोहारी, चौंदासी, दारमिया, उत्तरकाशी में जाड़ भोटिया। और याद रखना, महा हिमालय की सर्वाधिक आबादी वाली जनजाति भी भोटिया ही है। ऋतु प्रवास करती है। मैत इनका ग्रीष्मकालीन आवास होता है। मुंडा, मुंसा या गुंडा इनका शीतकालीन आवास होता है। शराब को ये छंग कहते हैं। वो प्रिय पेय पदार्थ इनका जया है। प्रथाएँ पाई जाती है जिनमें रंग भंग प्रथा पाई जाती है, रड़बड़ प्रथा या युवा ग्रह प्रथा इसमें पाई जाती है, तो ये भी ध्यान में रखना। ग्वाला ग्वाला देव, कैलाश पर्वत, नंदा देवी, हाथी पर्वत की ये क्या करते हैं, पूजा करते हैं, ठीक है। और पौना नृत्य ये विवाह के समय करते हैं, एक हाथ में रुमाल लेके करते हैं। और झूम खेती कंटिल विधि से करते हैं। वाद्य यंत्र इनका जो प्रमुख वाद्य यंत्र है वो है हुड़का। जोहारी जनजाति आंचल और सरोला विवाह भी करती है, ये भी ध्यान में रखना। और विवाह को तत्सम और द, व दमोला विवाह प्रथा पाई जाती है। और विवाह को ये क्या कहते हैं, दामी कहते हैं। सगाई को थैची कहते हैं। सगे संबंधियों को क्या कहते हैं, भोटिया लोग सुआरा कहते हैं, ध्यान में रखेंगे इसको भी। फैला व घूरमा विपत्ति के समय पूजे जाने वाला देव है। तो कुछ देवताओं के बारे में जान लेते हैं। जैसे गबला देव है वो संपत्ति और व्यापार के बारे में सम, से संबंधित है। घंटाकर्ण पशुओं की रक्षा से संबंधित है। साईं देवता पशुओं का पता लगाने से संबंधित है। सिद्धवा विधवा पशुओं की रक्षा करने से संबंधित मानी जाती है। और फैला हुआ घुरमा विपत्ति के समय इनकी पूजा की जाती है। गमगिया पद्धति से क्या होता है, व्यापार होता है। झूम खेती करते हैं ये। तुबरा, बाजू, तिमली, ये इनके क्या हैं, लोकगीत हैं भोटिया जनजाति के। और बाजू जो है वीर रस की गीत है और सामाजिक गीत है तिमली। तो ये जानकारी थी किसके बारे में, भोटिया जनजाति जो कि एक किरात वंशीय अर्धघुमंतु जाति है। इसके बाद आ गया बोक्सा जनजाति। बोक्सा जनजाति अपना आप को पवार राजपूत मानती है। उधम सिंह नगर में इनको के बहुलक क्षेत्र में के को बुक्साड़ के नाम से जान जा, जाना जाता है। चंपावत के बनबसा में सर्वप्रथम आके बसे थे। दून में इन्हें मेहर बोक्सा कहा जाता है। जो भाषा बोलते हैं भावरी, रज, भैंसी और कुमैया बो, कुमैया बोली बोलते हैं। और इनका जो समाज होता है पितृसत्तात्मक होता है। जो इनके गोत्र होते हैं वो है यदुवंशी, राजवंशी, पवार, परतजा व तनवार। भरारे यहाँ पे तंत्र मंत्र की विद्या जो करना जानता है जिसे तांत्रिक कहते हैं, यहाँ भरारे कहते हैं उसे, ठीक है। चैती त्यौहार इनका प्रमुख त्यौहार है। होंगण, गोटरे व ढलिया भी इनके क्या हैं, त्यौहार हैं। इसके अलावा यहाँ पे विवाह प्रथा पाई जाती है, जैसे रत जगा व छाई कटना, न्योता नहावन दरबार, ये विवाह प्रथाएँ। हट व जीजा साली विवाह, ये भी यहाँ पे क्या है, विवाह प्रथा है। इसके अलावा जो देवता पाए जाते हैं वो है चौमुंडा, सबसे बड़ा देवता है यहाँ पे चौमुंडा, साकरिया देवता, ग्राम खेड़ी देवी, हुलका व ज्वालपा देवी, ये सब आपके बोक्सा से संबंधित है, ठीक है।
इसके अलावा यहाँ पे बिरादरी पंचायत पाई जाती है, जो कि न्याय से संबंधित होती है, वंशानुगत होती है। इसका जो हेड होता है वो उसको तकत कहते हैं। तकत के नीचे मुंसिफ मुंसिफ के नीचे दरोगा दरोगा के नीचे सिपाही होता है। और अब ये बिरादरी पंचायत रिप्लेस कर गई है किससे? बोक्सा परिषद से। गाँव को यहाँ मंजरा कहते हैं, मंजरा गाँव को मंजरा कहते हैं। और ये मैंने बता दिया आपको चैती त्यौहार इनका प्रमुख त्यौहार है। तो ये सारी चीज़, ये सारी बातें किसके से रिलेटेड थी? बोक्सा जनजाति से रिलेटेड रिलेटेड थी। अब लास्ट हमारी जनजाति है राजी जनजाति। ये पिथौरागढ़ में निवास करती है और ये अपना आप को राजपूत मानते हैं और बनरोत या जंगल का राजा कहा जाता है इन्हें। सबसे कम आबादी इनकी काष्ठ कला में निपुण है। आवासों को रत्युड़ा कहा जाता है। बोली इनकी मुंडा है। वधु मूल्य प्रथा पाई जाती है। इसमें सांगजांगी पिंठा संस्कार राजी जनजाति में पाया जाता है। विवाह को समझौता कहते हैं। पलायन विवाह राजी जनजाति में ही पाया जाता है। देवता इनके हैं बागनाथ, गणनाथ, मलेनाथ, मल्लिकार्जुन और छुलमुल छु छुरमुल छुरमल। इसके अलावा जो गोरा अट्ठावली कर्क व मकर संक्रांति इस इनके क्या हैं प्रमुख त्यौहार हैं। मूक या अदृश्य विनिमय पद्धति इनमें पाई जाती है। झूम विधि से खेती करते हैं और प्रथम विधायक इनके गगन सिंह रजवार हैं और टब्बर जो शब्द है वो राज्य से संबंधित है और रिंग डांस ये जाति कर, जनजाति करती है। ये थड़िया नृत्य के समान है रिंग डांस। सप्ताह के नाम अलग स्वरूप में पाए जाते हैं राजी जनजाति में। तो ये सारे जितनी भी बातें हमने की है सारी राजी जनजाति के बारे में है। और बुक्स हमने देख लिया, उधम सिंह नगर वाले इलाके में पाए जाते हैं। भोटिया जो है वो आपके उत्तरकाशी में भी पाए जाते हैं, पिथौरागढ़ में भी पाई जाती है, चमोली में भी पाई जाती है। जौनसारी जनजाति जौनसार भावर क्षेत्र में आपके चकराता, त्यूनी कालसी इधर पाई जाती है देहरादून में। और जो थारू जनजाति है भी आपकी पिथौरागढ़ की प्रमुख जनजाति हैं। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। हाँ, thank you guys, have a nice day, bye.